विश्व जल दिवस जल है तो कल है मित्रों मानव जीवन पांच तत्वों पर आधारित है जैसे जल, वायू, कृत्वी, आकाश और अगनी और आज हम इन में से एक महत्पूर्ण घटक जल के बारे में चर्चा करेंगे जल जीवन का आधार है भारत दुनिया की 16 प्रतिशद आबादी वाला देश है जबकि हमारे पास मात्र 4 प्रतिशद भाग ही शुद्ध जल का उपलब्द है जल पर जितना हमारा अधिकार है उतना ही प्रकरती के हर जीव जन्तु का अधिकार है परन्तु ये एक विडमना ही है कि जिस जल संकट से सारा विश्व गुजर रहा है उसका जिम्मिदार मनुशे ही है आज जो जल संकट मुँखोले हमारे सामने ख़ड़ा है उसका कारण प्रकरतिक साद़नों का अध्यादिक दोहन और प्रदुशन ही है आज हम आपका ध्यान घर में अंजाने में ही व्यर्थ हो जाने वाले पानी की समस्या की और ले जाएंगे आरो जो कि हमारी रोजाना जिंदीगी का एक हिस्सा है दोस्तों कि आप जानते हैं कि हर एक शुद्ध लीटर पानी के लिए आपका आरो सिस्टम 3 लीटर पानी व्यर्थ कर देता है 1 लीटर शुद्ध पानी के लिए 3 लीटर पानी की बरबादी एक महंगा सोधा नहीं है मित्रों हमारे प्रोजेक्ट बूंद के जरिये हम आपको बताएंगे कि हम इस पानी को व्यर्थ जाने से कैसे रोख सकते हैं और इसका इस्तमाल कैसे कर सकते हैं बूंद बूंद एक समाने सा उपकरण है जिसकी कीमत मात 50-60 रुपे है जो कि इस व्यर्थ पानी के बंधारन के काम आता है इस उपकरण में आरो वाटर वेस्ट पाइपलाइन लगा दी जाती है इस उपकरण में एक फ्लोट स्विच का इस्तमाल किया गया है जो कि बूंद कंटेनर के भर जाने पर आरो सिस्टम की बिजली सप्लाई को तुरंत बंद कर देता है जिससे आपको पता लगता है कि कंटेनर भर गया है और तब आप उस पानी का इस्तमाल पोधो के लिए कपड़े वबरतंद होने के लिए या फिर वाहन साफ करने के लिए कर सकते हैं इसकी कार्य प्रणाली एक ग्राफ के माध्यम से इस वीडियो में दर्शाई गई है इस उपकरण को आप खुद भी इंस्टाल कर सकते हैं या फिर किसी इलेक्ट्रिशन के सायता से भी लगवा सकते हैं ततकाल में कोई भी आरो कमपनी इस प्रकार के इनिशेटिव को प्रफसाहित नहीं कर रही है हमारा प्रशाशन से अनरोध है कि जल सनरक्षन के लिए इम प्रियासों को बलपरदान करें और जन मानस से भी अनरोध है कि स्वम आगे आकर ऐसे क्रांतिकारी प्रियासों को अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट cleanandgreenassociation.com पर जा सकते हैं और हमारे social media platform पर हमें संपर्ख कर सकते हैं. धन्यवाद.